भारतीयों का भोजन क्या कहते हैं, स्वास्थ्य के प्रति बहुत ही सचेष्ट है। सुबह का नाश्ता, दोपहर का भोजन, रात्रि का भोजन, दिन भर का भोजन का मतलब है कि हमारा शरीर में पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा मिले, शरीर की वृद्धि के लिए प्रोटीन मिले, रोगों से बचाव के लिए विटामिन, खनिज लवण इत्यादि सभी की आवश्यकता होती है। इसी को मद्देनजर रखते हुए हम लोग तय करते हैं सुबह का नाश्ता क्या होना चाहिए, दोपहर का भोजन क्या होना चाहिए, रात्रि भोजन क्या होना चाहिए।
फिर आया हम लोग का सुबह के नाश्ता के बाद दोपहर का भोजन। तो भोजन ऐसा होना चाहिए जिसमें जितना भी पोषक तत्व है सारा हमारे शरीर को मिलना चाहिए, ताकि शरीर का वृद्धि और जो कमी है शरीर में कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन सारा चीज़ मिलना चाहिए। तो इसी को देखते हुए हम लोग दोपहर का मेन्यू में शामिल किए हैं चावल या चपाती, दाल, अंडा करी, हरी सब्जी, साग, सलाद, पापड़ और अचार। इसमें लगभग सारे पोषक तत्व हमारे शरीर को मिल रहा है जो हमारे लिए जरूरी है।
रात्रि के भोजन में चपाती है, जिससे कि हम लोगों को ऊर्जा मिलती है, कार्बोहाइड्रेट होता है उसमें। दाल जिसमें प्रोटीन होता है, इससे शरीर की वृद्धि और शरीर की टूट फूट की मरम्मत होती है। हरी सब्जी जिसमें विटामिन और खनिज लवण होता है, ये रोगों से बचाता है। दूध जिसमें सभी तरह के तत्व पाए जाते हैं, खास करके उसमें प्रोटीन होता है जिससे शरीर की वृद्धि के लिए आवश्यक है। सलाद, सलाद में फल, हरी साग सब्जी सारा कुछ आता है, जिससे खनिज और खनिज लवण और विटामिन होते हैं। तो ये सभी सारे तत्व ये रात्रि के भोजन से भी हमें मिल रहा है और शरीर के लिए सारा जरूरी है।
जैसा कि सर लोगों ने बताया कि सुबह का नाश्ता क्या होना चाहिए, दोपहर का भोजन क्या होना चाहिए और रात्रि का भोजन क्या होना चाहिए, ये सब तो हम लोग जान गए। अब हम जानते हैं ऊर्जा देने वाले कौन कौन से हैं, जैसे गेहूं, चावल, चीनी, तेल, घी, गुड़, अंडा, दूध। ये सारे जो हैं ये भोजन हमें ऊर्जा देते हैं। अब है शरीर की वृद्धि करने वाले कौन कौन से हैं? दाल, मछली, सोयाबीन, अखरोट और मांस। और बहुत से ऐसे भोजन हैं जो हमें शरीर हमारे शरीर की वृद्धि के लिए आवश्यक है और वो हमें प्रदान करते हैं। और उसके बाद है रोगों से बचाने वाले पोषक तत्व, जैसे फल, हरी साग सब्जी, सलाद इत्यादि। अब इन्हें हम एक गीत के माध्यम से जानेंगे। मेरे ग्रुप साथी सभी मेरे साथ बोलेंगे। तरह तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं,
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 तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
पहले ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थ,
पहले ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थ,
कार्य की शक्ति देने वाले भोज्य पदार्थ,
कार्य की शक्ति देने वाले भोज्य पदार्थ,
गेहूं, चावल, चीनी, तेल होते हैं।
गेहूं, चावल, चीनी, तेल होते हैं।
घी, गुड़, अंडे, दूध भी ऊर्जा देते हैं।
घी, गुड़, अंडे, दूध भी ऊर्जा देते हैं।
तरह तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तरह तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
दूजे तन की वृद्धि वाले भोज्य पदार्थ,
दूजे तन की वृद्धि वाले भोज्य पदार्थ,
तन का विकास करने वाले भोज्य पदार्थ,
तन का विकास करने वाले भोज्य पदार्थ,
दाल, मछली, सोयाबीन होते हैं।
दाल, मछली, सोयाबीन होते हैं।
अखरोट मांस तन की वृद्धि करते हैं।
अखरोट मांस तन की वृद्धि करते हैं।
तरह तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तरह तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीजे पदार्थ रोगों से बचाते हैं।
तीजे पदार्थ रोगों से बचाते हैं।
तन की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं।
तन की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं।
फल और हरी सब्जी इनमें आते हैं।
फल और हरी सब्जी इसमें आते हैं।
इनके सेवन से रोग न होते हैं।
इनके सेवन से रोग न होते हैं।
तरह तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तरह तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।
तीन तरह के भोज्य पदार्थ होते हैं।